नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के बच्चे पढ़ेंगे शिबू सोरेन समेत बयालीस लोगों की जीवनी। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में Jharkhand के स्वतंत्रता सेनानी, महापुरुष, Jharkhand आंदोलनकारी, खिलाड़ी समेत विभिन्न क्षेत्रों में उपलब्धि हासिल करने वालों की जीवनी पढ़ाने की तैयारी है। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद ने Jharkhand के ऐसे बयालीस लोगों की जीवनी तैयार की है। Jharkhand गठन के बाद पहली बार राज्य में ऐसी संदर्भ पुस्तिका तैयार की जा रही है, जिससे स्कूली बच्चे Jharkhand की हस्तियों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। बता दें, जे सी ई आर टी ने इसका प्रारूप भी तैयार कर लिया है। किताब को संदर्भ पुस्तिका के रूप में पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा। आगे की प्रक्रिया पूरी करने के लिए एकेडमिक कमेटी बनेगी, जो पहले जे सी ई आर टी द्वारा तैयार सामग्री का अध्ययन करेगी। जिन लोगों की जीवनी को पाठ्यक्रम में शामिल किया जाएगा, उनके तथ्यों का भी पहले सत्यापन किया जाएगा। इसमें आवश्यकता अनुसार संबंधित व्यक्ति और उनके परिवार वालों से मुलाकात भी की जाएगी। एकेडमिक कमेटी की स्वीकृति के बाद प्रक्रिया पूरी की जाएगी। इस संदर्भ में अंतिम निर्णय सरकार द्वारा लिया जाएगा। पाँच लाख का इनामी नक्सली कमांडर राम प्रसाद गिरफ्तार। Jharkhand के पलामू जिले के छतरपुर थाना पुलिस ने बुधवार की रात क्षेत्र के बगैया गांव से पाँच लाख का इनामी भाकपा माओवादी कमांडर राम प्रसाद यादव को गिरफ्तार किया है। पुलिस के हत्थे चढ़े इस इनामी माओवादी कमांडर के खिलाफ बिहार व Jharkhand के कई मामले दर्ज हैं। वह अभी बिहार में चलाए जा रहे एंटी नक्सल अभियान के डर से बगैया गांव में छुपकर एक आम आदमी की तरह रह रहा था। इस बीच पिछले मंगलवार को एक कांड के तफसीर में बगैया गई पुलिस को उसके गांव में ही रहने की सूचना मिली। पुलिस ने अपने खबरियों को अलर्ट करते हुए राम प्रसाद यादव की गतिविधियों पर नजर रखने को कहा। इस बीच पुष्टि होने के बाद इनामी नक्सली राम प्रसाद यादव को गिरफ्तार किया गया। इथेनॉल प्लांट लगाने पर Jharkhand सरकार देगी 50 करोड़ तक सब्सिडी। Jharkhand सरकार राज्य में इथेनॉल उत्पादन प्लांट लगाने पर 50 करोड़ रुपए तक सब्सिडी देगी। राज्य में इथेनॉल पॉलिसी का प्रस्ताव तैयार है। चर्चा है कि शुक्रवार को होने वाली कैबिनेट की बैठक में इससे संबंधित प्रस्ताव आ सकता है। बताया गया है कि इथेनॉल पॉलिसी के प्रस्ताव के अनुसार निवेशकों को 25 प्रतिशत तक कैपिटल सब्सिडी दी जाएगी। लघु उद्योगों के लिए यह राशि अधिकतम 10 करोड़ रुपए तथा बड़े उद्योग के लिए 50 करोड़ रुपए होगी। राज्य सरकार द्वारा तैयार Jharkhand इथेनॉल उत्पाद प्रोत्साहन नीति 2022 के प्रस्ताव को कैबिनेट के लिए तैयार कर लिया गया। अगर सब कुछ ठीक रहा तो शुक्रवार को ही प्रस्ताव लाया जा सकता है।
स्कूलों में शिबू सोरेन की जीवनी पढ़ाने के फैसले पर बाबूलाल का तंज। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में बच्चों को शिबू सोरेन की जीवनी पढ़ाने के राज्य सरकार के फैसले पर बीजेपी विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी ने तंज किया है। बाबूलाल मरांडी ने सवालिया लहजे में कहा है कि क्या इनमें धृतराष्ट्र वाला अध्याय भी होगा। बता दें कि Jharkhand शिक्षा अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने सरकारी स्कूलों में Jharkhand की महान हस्तियों की जीवनी को पाठ्यक्रम में शामिल करने की रूपरेखा तैयार की है। इसमें धोनी का भी नाम शामिल है। बाबूलाल मरांडी ने सरकार के फैसले पर तंज कसते हुए कहा है कि खबर है कि Jharkhand के स्कूलों में श्री शिबू सोरेन की भी जीवनी पढ़ाई जाएगी। क्या इस जीवनी में एक ये भी अध्याय होगा कि जब हेमंत सोरेन अपने सिंडिकेट के साथ मिलकर पूरे Jharkhand को लूटने में नए कीर्तिमान स्थापित कर रहे थे तो उस वक्त गुरुजी धृतराष्ट्र की तरह मौन होकर तमाशा देख रहे थे। Jharkhand के नक्सली बना रहे बड़े हमले की योजना, सभी एसपी को किया गया अलर्ट। Jharkhand में नक्सलियों के खिलाफ लगातार चलाए गए पुलिस अभियान का प्रभाव दिखने लगा है। वर्चस्व कम होने से नक्सली बौखलाए हुए हैं और पुलिस पर हमले की योजना बना रहे हैं। इसकी सूचना मिलने के बाद पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों के एसपी को अलर्ट कर दिया है। मुख्यालय के अनुसार कैंप में आने जाने या खाना पहुँचाने के दौरान नक्सली हमले की आशंका है। पुलिस मुख्यालय ने एसपी को बताया है कि नक्सलियों के खिलाफ लगातार कार्रवाई की जा रही है। इसमें कई बड़े नक्सली या तो गिरफ्तार हो चुके हैं या मारे गए, वहीं कुछ ने सरेंडर भी किया। बूढ़ा पहाड़, ट्राई जंक्शन और सरांडा के अलावा पारसनाथ में नक्सलियों को खदेड़ कर पुलिस अपना कैंप स्थापित कर चुकी है। इससे नक्सलियों का सूचना तंत्र कमजोर हो गया है। dumka में फिर से पेट्रोल कांड। dumka में फिर एक बेटी पेट्रोल से जली है। मामला dumka जिला के गोपी कांदर प्रखंड अंतर्गत खड़गा सोल गांव का है। यहां रहने वाली रूपा मरांडी पेट्रोल से लगी आग की वजह से गंभीर रूप से झुलस गई। गंभीर रूप से झुलसी रूपा को आनन फानन में dumka स्थित फूलो झानो मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में भर्ती कराया गया। गंभीर स्थिति को देखते हुए उसे राजधानी Ranchi स्थित Rajendra institute of medical science RIMS में भर्ती कराया गया है, जहां वो जिंदगी की जंग लड़ रही है। बताया जा रहा है कि रूपा का अपने पति के साथ झगड़ा हो रहा था। इसी दौरान पेट्रोल से भरा बोतल पास ही जल रही अंगूठी में जा गिरा, जिससे आग भड़की और रूपा इसके चपेट में आ गई। Jharkhand में ठंड का दस्तक। Jharkhand में अब ठंड दस्तक दे रही है। रात होते ही कोहरे ने अपना असर दिखाना शुरू कर दिया है। वहीं आज गुरुवार की सुबह से ही Ranchi में धूप खिली हुई है, जिससे लोगों को अभी सुबह सुबह ठंड का एहसास नहीं हो रहा। मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया है कि 22 अक्टूबर तक राजधानी समेत राज्य के सभी हिस्सों में बादल छाए रहेंगे। विभाग के अनुसार राजधानी Ranchi में मानसून वापस आ गया है। यही वजह है कि दो दिनों से राजधानी Ranchi में धूप के साथ छिटपुट वर्षा भी हो रही है। इस दौरान बीच बीच में वर्षा रुकने के बाद बादल भी छाए दिखते रहेंगे।
Jharkhand इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी 2022 लागू, मिलेगा डेढ़ लाख का अनुदान। Jharkhand सरकार ने Jharkhand इलेक्ट्रिक व्हीकल पॉलिसी 2022 लागू कर दी है। इसके तहत इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीदारी पर राज्य सरकार ने अनुदान देने की घोषणा की है। राज्य में अब नई इलेक्ट्रिक कार खरीदने पर डेढ़ लाख रुपए तक का अनुदान मिलेगा। वहीं ईवी स्कूटी या दो पहिया वाहन पर दस हजार रुपये, ऑटो खरीदने पर तीस हजार और ई बस खरीदने पर बीस लाख रुपए तक का अनुदान मिलेगा। बता दें, उद्योग विभाग ने इसकी गजट अधिसूचना जारी कर दी है। रोड टैक्स में भी छूट का प्रावधान किया गया है। राज्य के अंदर ही उत्पादन करने वाले उद्योगों से ईवी के पहले दस हजार खरीदार को सौ प्रतिशत, दस से पंद्रह हजार खरीदार को पचहत्तर प्रतिशत और इसके बाद को पच्चीस प्रतिशत की छूट दी जाएगी। Jharkhand के पूर्व कृषि मंत्री योगेंद्र साव को ग्रामीणों ने बनाया बंधक। Jharkhand के पूर्व कृषि मंत्री और बड़का गांव की विधायक अंबा प्रसाद के पिता योगेंद्र साव को ग्रामीणों ने अहले सुबह से बंधक बना रखा है। मामला रामगढ़ जिले के पतरातू प्रखंड क्षेत्र के हरिहरपुर पंचायत के मेलानी गांव का है। प्राप्त जानकारी के अनुसार ग्रामीणों ने सड़क के बीच में बांस बल्ली डालकर सड़क को पूरी तरह से जाम कर दिया। मिलानी गांव ग्रामीणों का कहना है कि मिलानी गांव के बगल में पतरातू डैम के किनारे दो एकड़ बयालीस डिसमिल जमीन ग्रामीणों का है। पूर्व कृषि मंत्री योगेंद्र साव और विधायक अंबा प्रसाद के इशारे पर जबरन इन जमीन पर बाउंड्री का कार्य किया जा रहा है। वे इसका विरोध कर रहे हैं। घेराव के दौरान ग्रामीणों ने कृषि मंत्री व विधायक के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की है। न्यायिक हिरासत में रहते हुए पंकज मिश्रा से बात करने वाले दो लोग गिरफ्तार। आय से अधिक संपत्ति सहित अन्य मामलों में ईडी की गिरफ्त में रह रहे साहिबगंज के जेएमएम नेता पंकज मिश्रा से न्यायिक हिरासत में रहने के दौरान बात करने वाले दो लोगों को ईडी ने गिरफ्तार किया है। प्राप्त जानकारी के मुताबिक उनसे बात करने वाले लोगों में साहिबगंज एसपी का नाम भी शामिल है। ईडी जल्द ही इन सभी को समन भेजेगी, इसकी तैयारी की जा रही है। बताते चले कि ईडी ने 8 जुलाई 2022 को पंकज व उसके सहयोगियों के ठिकाने पर छापा मारा था। पंकज मिश्रा को ईडी के दिल्ली कार्यालय तलब किया गया था। Ranchi में काली पूजा को लेकर तैयारी। काली पूजा समिति डोरंडा बाजार की काली पूजा खास होगी। इस बार थाईलैंड के प्रसिद्ध बौद्ध मंदिर व्हाइट टेम्पल की तर्ज पर पंडाल बनाया जा रहा है। डोरंडा के गांधी मैदान की सभी संपर्क सड़कों को आकर्षक लाइटिंग की गई है। समिति अध्यक्ष राजू चौरसिया व सचिव जयदेव घोष ने कहा है कि 24 अक्टूबर की रात 8 बजे पूजा शुरू होगी। 25 अक्टूबर को सुबह 4 बजे से शाम 6 बजे तक सूर्य ग्रहण व सूतक के प्रभाव के कारण श्रद्धालु मां का दर्शन नहीं कर पाएंगे, जबकि शाम 6 बजे के बाद मां काली की संध्या आरती व अन्य अनुष्ठान किया जाएगा। वहीं 26 अक्टूबर की सुबह 9 बजे से नित्य पूजा शुरू होगी, आरती व भोग निवेदन किया जाएगा। वहीं 28 अक्टूबर की शाम 4 बजे से मां काली की भव्य विसर्जन शोभा यात्रा निकाली जाएगी।
Ranchi लौटी अष्टम उरांव की टीम। फीफा अंडर सत्रह महिला वर्ल्ड कप फुटबॉल खेलकर लौटी Jharkhand की फुटबॉलरों का Ranchi एयरपोर्ट पर स्वागत किया गया। एयरपोर्ट पर सांसद संजय सेठ, विद्युत वरण महतो और खेल विभाग के पदाधिकारियों ने उनका स्वागत किया। भारतीय टीम में Jharkhand की छह फुटबॉलर अष्टम उरांव, नीतू लिंडा, अंजलि मुंडा, अनिता कुमारी, पूर्णिमा कुमारी और सुधा अंकिता तिर्की शामिल थी। बता दें, भारतीय टीम को अपने आखिरी मैच में ब्राजील से भी हार का सामना करना पड़ा था। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.